नमस्कार, sm news में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं sm news. आज हमारे साथ हैं फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Ram Mahar Malik जी। मलिक जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि भारत की आर्थिक स्थिति के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कोमल, भारत की आर्थिक स्थिति लगातार नीचे गिरती जा रही है। बहुत हालत ख़राब हो रही है देश की। हर फील्ड में देश जो है ना, बिल्कुल ये लोग डुबाने का काम कर रहे हैं और मानने के लिए ये तैयार नहीं है, बिल्कुल भी किसी भी हालत में मानने के लिए तैयार नहीं है। देश में अगर तरक्की कर रहे हैं या आर्थिक स्थिति अच्छी हो रही है तो चंद लोगों की हो रही है, जैसे कि मुकेश अंबानी हैं, गौतम अडानी है। गौतम अडानी का बहुत पिछला करीब, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं है, बारह बारह तेरह नंबर था इनका। अभी देश में नंबर दो पर ये जो अमीरी उसमें जो है ना नंबर दो पर आ गए मुकेश अंबानी के बाद, जबकि पहले आजिम प्रेम जी नंबर दो पर होते थे। वो क्योंकि आजिम प्रेम प्रेम जी का इतिहास कुछ अलग ही है, वो खूब कमाते भी हैं तो खूब चैरिटेबल उस पर खर्चा भी करते हैं। वो अभी दूसरे नंबर से सत्रहवें नंबर पर चले गए हैं और गौतम अडानी तरक्की करके दूसरे नंबर पर आ गए, क्योंकि सरकार उनके ऊपर विशेष तौर से मेहरबान है। तो आर्थिक स्थिति, और ये हमारी सरकार है तो बहुत चिंता हो रही है हमें, बड़ा दुख होता है, हंसी भी आती है कि ये आर्थिक स्थिति देश की उन्हीं लोगों से नापते हैं जो जो अनाप शनाप तरीके से कैसे भी करके सरकारों की मदद से गलत तरीके से पैसा कमा रहे हैं, ये उन्हीं से देश की आर्थिक स्थिति का नापतोल करते हैं। अरे उनसे क्यों नाप रहे हो, गरीब से नापो ना। गरीब कहाँ जा रहा है आज? गरीब जो है ना, कल तक क्या था, वो तरक्की तो गरीब की कभी भी नहीं हुई है, लेकिन इनके टाइम में तो वो बिल्कुल और नीचे गिर गया, तो उसकी उससे नापो। अभी इनके रविशंकर प्रसाद ने कहा था कि ये जो आंकड़े हैं ये गलत हैं, जबकि इनके खुद सरकार के आंकड़े हैं आर्थिक स्थिति के, वो कह रहे नहीं ये गलत हैं। और मोहन भागवत भागवत जी महाराज वो क्या कह रहे हैं कि ये अगर हम बार बार ये कहते रहेंगे ना कि economy डाउन है डाउन है, तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल ख़त्म हो जाएगा, गिर जाएगा, इसलिए हमें नहीं कहना चाहिए। अरे जब हम डाउन हैं तो डाउन को डाउन कहने में क्या दिक्कत आ गई है? तो ये मुझे तो बड़ी चिंता हो रही है कोमल कि मुझे इस वर्तमान सरकार से इससे काबू से बाहर बात लग रही है ये, या तो ये काबू से बाहर है या फिर ये इतने अड़ियल हैं, इतने अनाड़ी हैं कि इनको आता ही कुछ नहीं है, ये देश को बेचने पर मतलब ख़त्म करने पर तुले हुए हैं। तो ये बहुत ही मतलब चिंता की बात है कि इनके टाइम में जब से ये पिछला पाँच साल इन्होंने पूरा किया है, गरीब लगातार नीचे जा रहा है और जो इनके साथी हैं, जो इनके सगे संबंधी हैं, वो लगातार तरक्की कर रहे हैं, दिन दूनी रात चौगुनी। तो उनके लिए तो आर्थिक हालत बहुत अच्छी है, उनके लिए तो economy economy बहुत अच्छी है। तो ये बहुत चिंता की बात है और इसमें देशवासियों को खड़ा होना पड़ेगा, और क्योंकि ये हर दिशा में, हर फील्ड में देश को मलियामेट करने पर लगे हुए हैं। और आर्थिक स्थिति आप बताइए क्या होगा अगर यही चलता गया ऐसे ही, तो कहाँ पहुँच जाएंगे हम लोग, फिर कहाँ जाएं, कैसे आम जनता का गुजारा कैसे होगा, कैसे जिएंगे लोग? हर जगह नौकरियां खत्म हो रही हैं, हर जगह अपने व्यापार खत्म हो रहे हैं, किसान मरता जा रहा है, गरीब मरता जा रहा है। तो कहाँ है हालत ये economy की, मतलब जो है ना आर्थिक की कहाँ हालत मजबूत बता रहे हैं? ये सिर्फ आई वाश है, दिखावा है, और इसको तुरंत रोकना पड़ेगा, तुरंत रोकना पड़ेगा, नहीं तो देश जो ना ख़त्म हो जाएगा, फिर संभाले से भी नहीं संभलेगा हमारे से। बहुत दुखद है ये, हमें तुरंत खड़ा होना पड़ेगा सबको।
धन्यवाद हमारे चैनल से बात करने के लिए। जय हिंद।
जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।